Hello everyone, hope you are all doing very well. दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel Nitesh Education27 पर। ये मेरी क्वालिफिकेशन है और आज हम लोग एक नए टॉपिक पर बात करेंगे जो कि आपका यूनिट 6 से का टॉपिक है Indian logic यानी भारतीय तर्कशास्त्र। उसका एक सब टॉपिक है मीन्स ऑफ नॉलेज, ज्ञान के साधन। इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या होते हैं ज्ञान के साधन, क्या-क्या हैं, Indian logic में कौन-कौन से ज्ञान के साधन बताए गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो as per the Veda, Vedas philosophy Pramanas are 6 in number. Pramanas कितने हैं? 6 माने गए हैं। Therefore there is the valid means of knowledge available to us and we should be careful enough to use various faculties of mind to arrive at the true knowledge. यानी कि हमारे पास सत्य, ट्रुथ नॉलेज, ट्रुथ की ओर पहुंचने के कई सोर्सेज हैं और हम इन सोर्सेज का यूज़ करके क्या कर सकते हैं, सही नॉलेज की ओर पहुंच सकते हैं। We will be discussing each one of these in detail here. इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखिए जैसे प्रमा वात्स्यायन है, वात्स्यायन का नाम आप लोगों ने सुना होगा। वात्स्यायन क्या कहते हैं? वात्स्यायन कहते हैं कि ये प्रमाण को वैध ज्ञान का स्रोत मानते हैं। वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज ये किसको मानते हैं? ये प्रमाण को मानते हैं और इसी के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहला है what are the types of pramanas. कौन कौन से <coughs> माफ़ कीजिएगा, कौन कौन से टाइप्स हैं? तो देखिए पहला है प्रत्यक्ष प्रमाण, परसेप्शन। प्रत्यक्ष का मीन्स होता है आंखों के सामने जो आपको दिख रहा है, आंखों के सामने, आंखों देखा जिसको हम बोलते हैं ना, इसी को हम लोग बोलते हैं प्रत्यक्षण। तो देखिए क्या है, प्रत्यक्ष means knowledge gain through perception. Perception takes place with the help of sensory organs. अब क्या है, it can be direct as well as indirect. Perception कैसा हो सकता है, डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट परसेप्शन भी हो सकता है। डायरेक्ट परसेप्शन देखिए क्या होता है, direct perception is the cognition of the sense objects by our senses organs, smell, touch, form, eyes, ears, taste. यानी कि जो हमारे 5 सेंस ऑर्गन्स हैं उसके द्वारा जो हम, आ, फील करते हैं, जो नॉलेज परसीव करते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, डायरेक्ट परसेप्शन। ठीक है, यानी कि, आ, comes in the direct with the objects of sense. अब अगर हम बात करें, इसको हम अनुभव भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुभव, मीनिंग एक्सपीरियंस। यानी कि जो एक्सपीरियंस, अनुभव लेकर ज्ञान प्राप्त करते हैं उसे डायरेक्ट परसेप्शन कहते हैं। अब इनडायरेक्ट परसेप्शन देखिए क्या है, creates knowledge based on memory. यानी कि इनडायरेक्ट परसेप्शन किस पे बेस्ड है, आपके मेमोरी पे बेस्ड है। Once we have shown what an apple looks like, क्या लिखा है, once we have known what's what an apple apple looks like, this gets feed into our memory और स्टॉक ऑफ नॉलेज। यानी कि एक बार हम एप्पल हमने देख लिया कि वो कैसा लगता है देखने में, तो ये हमारी मेमोरी में फिट हो जाता है। फिर उसके बाद इन फ्यूचर कभी भी हम एप्पल का नाम सुनेंगे तो हमें तुरंत रिकॉल हो जाएगा। इसी को कहा जाता है इनडायरेक्ट परसेप्शन। ठीक है, it is based on on our previous memory. Next आपका है अनुमान प्रमाण। अनुमान प्रमाण यानी इन्फ्रेंस, अनुमान लगाना, यानी कि यहाँ इस पर यहाँ नॉलेज कैसे गेन किया जाता है, by the help of sense organs become the object of inference, यानी कि अंदाज़ा लगाना या अनुमान लगाना। यानी कि हम अनुमान लगाते हैं किसी चीज़ का। जैसे अगर हम एग्जांपल लें, we can infer fire from the smell of smoke, यानी कि धुएँ की महक से हम ये ये अनुमान लगा सकते हैं कि कहीं आग लगी है। और वी कैन इन्फर फिजिकल और emotion emotional pain when we see the other person crying, यानी कि दूसरे को रोता देखकर हमको दर्द महसूस होने लगता है या हम इमोशनल या फिजिकल पेन महसूस करने लगते हैं। ये क्या है, इन्फ्रेंस है, अनुमान है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका उपमान प्रमाण या कंपैरिजन और एनालॉजी। उपमान का सीधा सा मतलब है कंपेयर करना, दो वस्तुओं के बीच में कंपेयरिंग करना। कंपैरिजन ही क्या है आपका उपमान है। देखिए आगे क्या है, it is different from perception and inference and and is based on comparison. जैसे एग्जाम्पल देखिए क्या है, a person who has known that a four legged animal that barks is called a dog in his village, यानी कि एक इंसान ये जानता है कि जो चार पैरों वाला पशु है जो भौंकता है वह कुत्ता होता है या डॉगी होता है। When this person goes to the jungle and sees a similar looking animal which barks, he can say that this wild dog is like the dog in my village. यानी कि फिर वही इंसान जब जंगल में जाता है और उसी तरीके का एक जानवर देखता है जो कि भौंकता है, तो वो क्या उपमान क्या कंपैरिजन करता है कि वह कह सकता है कि यह जंगली डॉग ठीक वैसा ही है जैसा कि मेरे गांव का डॉग है, डॉग इन माई विलेज, यानी कि और the dog in my village is like this wild dog, यानी कि यह भी कह सकते हैं कि हमारे गांव का जो डॉग है वो इस जंगली डॉग के जैसा है। तो इसको क्या कहता है, कहा जाता है, देखिए such knowledge is possible when there is a prior familiarity with particular thing, यानी कि आप इस नॉलेज को तभी गेन कर सकते हैं जब आपकी मेमोरी में पहले से इसका स्कीमा जो है फीड है, फीड हो। नेक्स्ट है आपका अर्थपत्ति। अर्थपत्ति प्रमाण को हम लोग बोलते हैं एज्यूम्पशन या पूर्व कल्पना करना और इम्प्लीकेशन। तो देखिए knowledge gain through seeing the relation between cause and effect, जब हम किसी भी नॉलेज को कैसे गेन करते हैं, कारण और प्रभाव के द्वारा, तो वो हमारा क्या कहलाता है, अर्थपत्ति प्रमाण। देखिए क्या है, it includes postulation, supposition and pre assumption. ये क्या क्या इंक्लूड करता है, पोस्टुलेशंस यानी कि <coughs> बहुत ढेर सारे कल्पनाएँ, पूर्व कल्पनाएँ इसमें होती हैं। This form of knowledge is either gained from what we have seen और हर्ड। ये नॉलेज हम कैसे गेन कर सकते हैं कि हमने क्या देखा या हमने क्या सुना और उसको हम सही सही अंदाज़ा लगा सकें। जैसे इसका एक एग्जांपल लिखी, अ, देखते हैं। देखिए एग्जांपल क्या है, a healthy person says that he doesn't sleep at night, यानी कि एक हेल्दी पर्सन क्या कहता है कि वह रात में नहीं सोता है। From this proposition we can postulate that this perhaps this person sleeps during the day, यानी इस पोस्टुलेशन से हम क्या, किस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि एक स्वस्थ इंसान जो, जो कि रात में नहीं सोता है, इसका मतलब कि वह दिन में सोता ही सोता होगा, तभी वह क्या है, हेल्दी है। अगर वह क्यों, क्योंकि देखिए सोना, स्वस्थ रहने के लिए सोना बहुत ही ज़रूरी है। यानी कि अब क्या है देखिए आगे, without this assumption it is not possible to explain why this person is healthy and alive without sleeping. यही चीज़ मैंने बताई। नेक्स्ट है आपका अनुपलब्धि प्रमाण या एप्रीहेंशन एंड नॉन एप्रीहेंशन। देखिए क्या है, this is based on the apprehension of a non existent thing based on a non perception. यानी कि ये किस पे बेस्ड है आपका, अनुपलब्धि। अनुपलब्धि का मतलब क्या है, कुछ लोग जैसे ये कहते हैं कि जो आपका अनुपलब्धि है ये अस्तित्व का तत्काल ज्ञान है। जो अनुपलब्धि है आपका अस्तित्व का तत्काल ज्ञान है, यानी कि इमीडिएट नॉलेज है, तत्काल ज्ञान है। लेकिन कुछ लोग क्या कहते हैं, जैसे कुमारिला ने क्या कहा है, इस बात को स्वीकार किया है, कुमारिला, कुमारिला ने इसे स्वीकार किया है, जबकि प्रभाकर ने इसको क्या किया है, नहीं माना है। प्रभाकर इस बात को नहीं मानते कि यह तत्काल ज्ञान है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है कि अब देखिए क्या है, इसका एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं तो this means that perception as well as non perception can be the source of valid knowledge. यानी कि अनुपलब्धि क्या कहता है कि परसेप्शन और नॉन परसेप्शन दोनों वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज हो सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, तो एग्जाम्पल की बात करें तो there is no student in the class, यानी कि हम क्लास में है नहीं, लेकिन हम केवल ये सोच रहे हैं कि क्लास में कोई नहीं है। Because we can not perceive student in the class at the moment, we can conclude that there is no student in the class. हमने ये कहा कि क्लास में कोई भी बच्चा नहीं है। हाँ सही, सही बात है, क्योंकि हम इसे परसीव नहीं कर पा रहे हैं, कैन नॉट परसीव, इसलिए हम इस निष्कर्ष पे पहुँचे हैं कि क्लास में कोई भी स्टूडेंट नहीं है। ये आपका क्या है, अनुपलब्धि प्रमाण, यानी कि जो उपलब्ध नहीं है उसके आधार पे हम प्रमाण की ओर पहुँच रहे हैं, क्या बोलते हैं, निष्कर्ष की ओर पहुँच रहे हैं। नेक्स्ट है आपका लास्ट शब्द प्रमाण, यानी वर्ड और वर्बल टेस्टिमोनी। देखिए जो वर्बल टेस्टिमोनी है यही आपका बेस्ट सोर्स ऑफ नॉलेज माना जाता है इंडियन फिलोसफी में। जो वर्बल टेस्टिमोनी का मतलब जो शब्द हैं, यानी कि this is gain through verbal testimony, a lot of knowledge we gain about the world is through verbal testimony. जैसे जो हमारे टेक्स्ट हैं, जो हमारे सिम्बल्स हैं, जो हमारे वर्ड्स हैं, इनके द्वारा हम जो ज्ञान प्राप्त करते हैं वो हमारा क्या कहलाता है, वर्बल टेस्टिमोनी। देखिए जैसे क्या है, a verbal testimony must have a valid source of its object of knowledge to be true. यानी कि जो वर्बल टेस्टिमोनी है, जैसे देखिए वर्बल टेस्टिमोनी का मतलब ऐसे समझिए, जो हमारे वेद हैं, जो हमारे शास्त्र हैं, हमारे वेदों में जो बात लिखी गई है, हमारे ग्रंथों में जो बात लिखी गई है, हमारे पुराणों में जो बात लिखी है, हम उसी के आधार पे क्या है, चीज़ों को सत्य मानते हैं। तो यही क्या है, वर्बल टेस्टिमोनी है। बाई देखिए लिखा है ना, by most of the Indian philosophers, some western philosopher totally rejected this idea, लेकिन कुछ वेस्टर्न फिलोसफर्स जो हैं इसे नहीं मानते हैं। ठीक है, अब देखिए अगर हम मॉडर्न टाइम की बात करें, in modern days we rely on newspaper, books, journals, TV news, E T C. यानी कि अब <coughs> माफ़ कीजिएगा, अगर हम आज की बात करें तो हम लोग newspaper, books, journals, TV news, इन सबको क्या मानते हैं, वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज मानते हैं। तो ये हमारा क्या है, इसको हम कहते हैं वर्बल टेस्टिमोनी। तो इस तरीके से आज हम लोगों ने क्या देखा, टो, टोटल जो ज्ञान के जो प्रमाण है उसके सिक्स टाइप्स को पढ़ा। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे पढ़ेंगे। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं। इसके नेक्स्ट पार्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो।